ये आप लोग जो यहाँ क्या कहना चाहेंगे आप?
जी, आज सरकार को पूर्व न्योता दिया अनुसार आओ सरकार करो गिरफ्तार के तहत जो हम लोग दस फरवरी समय बारह बजे से तीन बजे तक स्थान बापू वाटिका मोराबादी ranchi में उपस्थित हुए हैं। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि J S S C C G L महाघोटाला जो अरबों अरब रुपया का घोटाला हुआ है और इस J S S C C G L आंदोलन का चरणबद्ध आंदोलन के परिणाम स्वरूप jharkhand का इतिहास में पहली बार दो चीज़ हुआ है। एक कि आंदोलन का परिणाम ऑन the spot आंदोलन के दौरान फैसला आया कि जे एस एस सी जैसा आयोग आंदोलन के दौरान ही जो है कि हमारा मांग को पूरा करते हुए वो अपने ऑफिशियल वेबसाइट पर आधिकारिक नोटिस जारी करते हुए अट्ठाईस तारीख का और चार फरवरी का परीक्षा को कैंसिल कर दिया। और इतना बड़ा आंदोलन सफल होने के बाद जो अरबों अरब रुपया का उगाही कर रहे थे शिक्षा माफिया लोग को बहुत बड़ा झटका लगा और वो लोग विचलित हो गए। विचलित होते हुए जो ईमानदारी से निष्पक्ष तरीके से जो इस आंदोलन का नेतृत्व अंजाम तक पहुंचाने के लिए, यहाँ के कचरा को साफ करने के लिए, यहाँ के पढ़ने वाले छात्रों का रास्ता साफ करने के लिए जो नेतृत्व कर रहे थे, टारगेटेड करके एक तरफा एफ I R दर्ज किया गया। उसके बाद तरह तरह का धमकी दिया जाने लगा। कल हमारा एक साथी अंगद नायक का भी साजिश के तहत उसका माँ का प्राथमिकी बयान के अनुसार उसका मौत एक षड्यंत्र के तहत हत्या है। तो और अभी हम आ, हमारे साथी अंगद नायक को अंतिम विदाई देते हुए अंतिम संस्कार स्थल से जो है कि शमशान घाट से सीधे बापू वाटिका पहुंचे हैं। और हम कह रहे हैं कि जो भी यहाँ के निर्दोष ईमानदार छात्र पर जो गैर जमानती गंभीर गंभीर धारा का आरोप लगाया गया है, जिसमें I P C का धारा एक सौ सैंतालीस, एक सौ अड़तालीस, एक सौ उनचास, एक सौ छियासी, एक सौ अट्ठासी, तीन सौ तेईस, तीन सौ बत्तीस, तीन सौ तिरपन, चार सौ छब्बीस, पाँच सौ छः, पाँच सौ आठ, इसके अलावा prevention of damage to public property act three, ऐसे कई कई धाराएं लगा है जो ये छात्र पर नहीं बल्कि आयोग पर लगना चाहिए। यह इसलिए किया गया कि साजिश और षड्यंत्र के तहत आंदोलन को कमजोर करके ख़त्म कर दिया जाए और पेपर लीक करने वालों को बचाया जाए, जो देवेंद्र नाथ महतो होने नहीं देगा। किसी भी हाल में यहाँ के पढ़ने लिखने वालों का जो रास्ता को बाधा पहुँचाया जा रहा है भ्रष्टाचारी करके, बारह साल तैयार तेरह साल तैयारी करने वाले छात्र को जो है कि बेरोजगार बनाया जा रहा है और एक दिन पहले क्वेश्चन रटा करके जो है कि उसको नौकरी दिया जा रहा है। इसको हम बर्दाश्त नहीं करेंगे।
और उसी को लेकर के अगर इतना गंभीर आरोप लगा है तो हम बेल फाइल नहीं किए। बिना बेल फाइल करके बचने के बजाय इतिहास में पहली बार कोई भी सरकार को न्योता दिया है कि अगर आरोप सही है, अगर सच में लोकतंत्र में भ्रष्टाचार के खिलाफ आंदोलन करना गुनाह है, असंवैधानिक है, संविधान अगर प्रोटेस्ट का इजाज़त नहीं देती है तो हम बापू वाटिका के समक्ष रहेंगे, आकर मुझे हथकड़ी पहना दिया जाए। और हम चाहते तो बिरसा का मूर्ति में भी जा सकते थे, हम चाहते तो भगत सिंह के प्रतिमा स्थल पर भी जा सकते थे, हम चाहते तो निर्मल दादा के प्रतिमा स्थल में भी जा सकते थे, लेकिन हमने बापू के स्थल पे आया क्योंकि हम अहिंसा के रास्ते पे चलना चाहते हैं और बापू का विचार पे चलना चाहते हैं कि सत्य परेश परेशान हो सकता है, पराजित नहीं, और हमेशा ही सत्य का विजय होता है। और अंततः अंगद का हत्या से काफ़ी दुखित होते हुए हम सारे लोगों को मना कर दिया कि कोई भी ज़्यादा भीड़ भाड़ ना आए, हम लोग एक आध आदमी जा कर के जो पूर्व निर्धारित कार्यक्रम है उसके तहत उपस्थित होंगे। और आप लोग के चैनल के माध्यम से आज एक बार पुनः हम कहते हैं कि पंद्रह नामजद समेत चार हज़ार छात्र को जो बेवजह का परेशान किया जा रहा है, वो सारे उन लोग का धारा को हटाते हुए मेरे ऊपर लगाया जाए। मैं जिम्मा लेता हूँ देवेंद्र नाथ महतो, क्योंकि इकतीस तारीख का जो जुटा महाजुटान हुआ था जे एस एस सी कार्यालय के समक्ष, वो मेरे आह्वान पर होता है और उस भीड़ का जिम्मा मेरा है, लेकिन तोड़फोड़ का जिम्मा मेरा नहीं है। लेकिन आज दस दिन बीत गया, आज दस दिन में आयोग ने इस्तीफा नहीं दिया, एजेंसी को ब्लैक लिस्टेड किया है कि नहीं किया इसका सार्वजनिक कोई सूचना नहीं है, और आंदोलन को कमज़ोर करने के लिए हम लोग को दबाया जा रहा है साजिश के तहत, होने नहीं देंगे। कुछ भी कर गुजरना पड़े करेंगे, लेकिन यहाँ के गरीब, किसान, मजदूर, आदिवासी, मूलवासी का बेटा बेटी, छात्र लोग हैं जो पढ़ना चाहते हैं, नौकरी पाना चाहते हैं, उसका जो सपना।